नमस्कार, आपके साथ मैं हूं आशीष तिवारी। आप देख रहे हैं हमारी खास प्रस्तुति कैसे कोरोना नहीं कैसे कविता। इस कार्यक्रम में हम आपको सुनाएंगे देश के कई नामचीन कवियों की वो रचनाएं जो आपने पहले कभी नहीं सुनी होंगी, क्योंकि ये कविताएं कोरोना काल के दौरान कवियों ने तैयार की है, जो कोरोना के कोलाहल के बीच आपके मन को सुकून देंगी। कोरोना काल में कवियों की कल्पना के झरोखे से निकल कर आई रचनाओं का संग्रह लेकर मेरे साथ मौजूद हैं हमारे channel head Anil Lodha ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है। सर, कविताओं के माध्यम से कवि इन दिनों लोगों को जागरूक कर रहे हैं, शब्दों के संगम से संदेश दे रहे हैं। तो आज के कार्यक्रम में क्या कुछ खास है, कहां से आप शुरुआत करने वाले हैं?
हमारे कई दर्शक इसको देख रहे हैं कार्यक्रम को, और देख करके और जिन जिन के पास संपर्क करना संभव है, मेल आईडी है या व्हाट्सएप है, वो अपनी अपनी रिएक्शन भेज रहे हैं, कुछ कविता भी अति उत्साह में भेज रहे हैं। ऐसे चेन्नई के एक मनोज जैन है तो राजस्थान के रहने वाले, प्रवासी राजस्थानी, चेन्नई में मनोज जैन, उन्होंने अति उत्साह में A1TV को मुखातिब होके और कुछ दो पंक्तियाँ लिख के भेजी हैं, बोल के भेजी हैं।
जी। जी,
वहीं से शुरुआत करना चाहते हैं हमारे एक दर्शक मनोज जैन चेन्नई से।
दर्शकों को मेरा सादर A1TV के माध्यम से इस कोरोना जैसी महामारी के अंदर भी दर्शकों को प्रसन्न करने के लिए ये जारी कैसे कोरोना जैसी कविता के यज्ञ में मैं भी अपनी आहुति देने का कुछ प्रयास करता हूं कि आया जिनके मन में कभी कोई विकार नहीं, संकट के समय में भी किया कोई समझौता स्वीकार नहीं, डॉक्टर, पुलिस और नर्स हो सदा जय विजय इनकी हो कभी हार नहीं, हो सदा जय विजय इनकी हो कभी हार नहीं। कोरोना का रोना धोना बंद करिए, कोरोना का रोना धोना बंद करिए, तुम अपना व्यवहार साफ स्वच्छ स्वच्छंद करिए। A1TV कहता करो नमस्ते, हाथ मिलाना गले लगाना प्रतिबंध करिए, हाथ मिलाना गले लगाना प्रतिबंध करिए।
हाथ मिलाना, गले लगना, इन सबको प्रतिबंध करिए, ये भी संदेश दिया है। साथ ही कोरोना वॉरियर्स को सलाम भी करने का प्रयास किया है सर।
जी कोई बात नहीं, एक रिएक्शन है एक दर्शक का हमारे, वो कोई ज़रूरी नहीं है कि बहुत ही एक वैसी कविता करें, लेकिन एक सहज रिएक्शन होता है आदमी के मन से निकलता है, तो वो हर व्यक्ति जीवन में कभी ना कभी कवि होता है, तो किस क्षण हो जाए वो कहीं से कुछ मुखरित हो जाए बात।
जी जी।
तो मनोज जैन चेन्नई से थे। और आज हम इसके बाद हम कामा Bharatpur से मकरंद जी हैं, मकरंद जी ने भेजी है कविता।